हंज नमस्कार रादे रादे हरर महादेव मैं आपका आचार देव हमारी चर्चा नच्छत्र पे चल लही है नच्छत्र जिनका कभी छरण नहीं होता आकास पत पे वो जगा जहां से ग्रह संचरण करता है पुरे आकास मंडल पे देखें तो 85 ऐसे नच्छत्रों के समू है तारों के समू है जिनको नच्छत्रों की संग्या दी जा सकती थी किन्तु जहां जहां पे चंद्रमा गोचर कर रहा उन्हें नच्छत्रों की संग्या पदान की गई नशेत्र जिनका कभी छरण नहीं होता नशेत्र जो कभी नश्ट नहीं हो सकते नशेत्र जो आपको to the point चीजों को बताने वाले हैं तो जोतिस का आप काम कर रहे हैं अब नशेत्र की बात नहीं जान रहे हैं तो आप ऐसे ही हैं कि पत दिखाने तो निकल पड़े हैं, लेकिन आखें नहीं है, जोतिष को वेद का नेतर कहते हैं और नचत्र जोतिष का नेतर, बात नेतरों तक की, आज हम बात करेंगे 20 में नचत्र की जिसका नाम है पूरवा शाला नचत्र हर गुरा को तीन तीन नचत दिये गये हैं या सुक्रदेव का नचतर है ठिक है पूर्वा शाढ़ा नचतर अन्तिम नचतर आकास पर इसका विस्तार देखें हैं तो 2203 से लेके 2106 डिगरी तक 2303 से 2106 54 तक आकास पत पर जो जगा है उसको पूर्वा, शाड़ा, नच्छत्र के नाम से जानते हैं पूर्वा, पूर्वा, मतलब पहले, असाड़ मतलब प्रशन्नता पहले की प्रशन्नता, या पहले से प्रशन, आप इसको ऐसे कह सकते हैं पहले से प्रशन सास्त्रकार कहते हैं कि इसको जीतना असंभव है ठीक है इसको जीता नहीं जा सकता इसे चरता हुआ या मस्त मदमस्त चलता हुआ पसू कहते हैं या अवजित है या अशान्त है पूर्वा साड़ा के आप देखेंगे पूर्वा साड़ा नच्छत्र में तो चार तारों का प्रतीक है कितने तारे चार तारे धर्मर्थ काम मोच थेखे ना चार वरना चार पुर्शार सास्तकार कहते हैं कि इसके जो प्रतीक हैं हाथी के दांत हैं चार तारे हैं वो हाथी के दांत जैसे लगता है हाथी संसार का सबसे ताकत वर जानवार है और उसो कोई जीत उत नहीं सकता बस लड़ने पे आ जाओ लड़ता नहीं इसलिए हार जाता है अपने मस्ती में मस्त रहता है खुश मिजाज है सब को प्रेम करता है तो इस तरह इसका प्रतीक ये बताता है कि सभी को प्रेम करने वाले होंगे हाथी का दात अनमोल है तो आप अनमोल होंगे क्या होंगे देखो प्रतीक बहुत चीजों बताते हैं अनमोर होंगे बगवान गणपत को एक दंत कहा जाता है मतलब आप बुद्धिमान होंगे ठीक देखे एक प्रतीक से कितने चीज़े निकलेंगी और बगवान गणेश के दंत दात से ही बाद में सारी सनचना हुए अठारा पुणा लिखे गए मतलब आप बहुत कुछ नया स्रजन करके जाएंगे ज्यान देखे जाएंगे संसार को कुछ लोग इसका हाथी का सूर जैसा मानते हैं सूर हाथी को सूर देखे तो सूरे बहुत खास जात है हाथी जहां खड़ा होता है वहाँ से सूर उपर उठा के वह 20 किलो मीटर तक पता कर सकता है पानी कहां है इतनी छमता होती है तो सूर जो प्रतीक माना गया है मतलब बहुत दूर तक आप जान सकते हो जल कहां है जल मतलब जीवन, जीवन कहां है जीवन को जान सकते है हाथी के एक और खास बात होती है कि वो जल में पैर रखती है उसकी गहरा ही नाप लेता है बहुत ज़्यादा गहरा जलत तो रहे गई नहीं तो ये सूच मिज्ञान का प्रतीक है मतलब आप पूरवा साड़ा में पैदा हुए है तो सूच मिज्ञान से सिन्युक्त है यहां नचत्र धनुरासी में चलता है धनुरासी का अधार अस्तम्भ है ठीक है ना और यहां सुक्र का नचत्र है इसके देवता को ना इसके ग्रह के स्वारी नचत्र के ग्रह जो हैं सुक्रदेव है तो दो दो गुरुवों की बात हो रही है एक देवाचार गुरूप, एक देखत्या चार गुरूप, दोनों का बढ़िया सन्युक्त रूप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, सुन्दर सा रूप तो सास्तकार इसको कहते हैं कि हाथी के सुन जैसा है, इसके जो अधिश्ठाता देव हैं वो जल हैं, क्या बात हैं, छित जल, पावक, गगन, समीरा सभी ब्रह्मान्डी जो तक्तो हैं उसमें जल सरवाजिक महत्पून है, जल के बिना संसार में जीव की कलपना करना सम्भो नहीं है, किशानी का काम जल से हमारा जीवन जल से और इस संसार में सरवाजिक जीव हम जल में ही हैं, प्रितवी से ज़्यादा जो 84 लाग की उनी की कलपना की गई है, उसमें मैक्समिन तो प्रितवी के अंदर ही हैं, और हमारी प्रितवी भी 71 परसंट पानी से भरी हुई है, तो जल इतना महत्पून है, और जल अपने आप पे आजाए ना, तो जल से ज़्यादा सक्तिसाली कुछ नहीं, सुनामी आई थी ना, बड़े-बड़े बांग टूड़ गए, बड़े-बड़े बिल लेगे धरा साही, दो मिनट में हो गई, और जल को जीवता है, वरुन, बहुत सक्तिसाली है, बगवान विष्टों भी क समद में कहां डूगा जा सकता है, ठीक है न, तो दूसरे जल की बात है, खैट, और चीज़े हम आपको बताते चलेंगे, तिस नच्चत्र के हम कारकत्त को जान लेते हैं, फिर जानेंगे इसके सुभाव को, और कर्मा बेवसाय को, क्या करना है, क्यों करना है, इस नच्चत जो है न, बाधार अस्तम है, और आप हमें सपोर्ट करेंगे, जिसका फायदा ये होगा, कि और जूसरी भी हमारे तरह नच्चत्रों की बात करना शुरू करनेगे, जूतिस के लिए अच्चा होगा, तो आप हमें सपोर्ट किसे ले कर रहे हैं, जूतिस को बेहतर करने के ल थोड़ा सा उग्र है, उसे सुक्र का नशत्र और उग्र, थोड़ा सा यहाँ पर चीज़ें मिलेंगे, या सास्तकार कहते हैं, राजसिक है, थोड़ा असुब है, असुब सास्तकारों ने क्यों कहा, उसको आगे देख लेंगे, और ठीक है, इसकी जो योनी है, बानर है, ब विकास के PARE emboraダ 你 है बहुत इम्पर्टन हो ती है कि इस पूर्टी को जगाने वाला ताज़गी को बनाय रखने वést यहां इसके दौतारे हैं इसका आर्थ है सीग्रजीत सीग्रजीत या पराजित चार तारे हैं करें करें दो तारे भी सास्कार कहते हैं इसका मतलब होता है सीग्रजीत विजे फटापर टुन्टी टुन्टी जैसे हम जाएंगे चोगा चक्का मारके चले आएंगे या आप राजित हो जाएँगे, मैं इस ड्रा करा लेंगे, हरेंगे नहीं पंच तत्वों हैं पहला जो अनमोल तत्थ है, वो जल तत्थ है मन अगास वायव अगनी के पस्चात जो सारी चीज़ें होई हैं एक उत्पत्ति कहां से हैं नर्जी उत्पत कहां से होती है जल से, लाइट कहां से प्रदा होती है जल से, ठीक है न, जिसको जीवन दायनी सकती बाला नशत्र कहा गया है, अब आप देखें जल के दो पुत्र हैं, एक अप हैं, एक अपत हैं, या अपत और नपत, ये नदी और जील के दोनों देवता है वरुण देव समुद्र के रच्छक है और बारिस के देवता है तो ये वरुण देव से रिलेशन बनाएंगे ठीक है न ये जो यहाँ पे देवता कहे गए है अप और नपत ये आपके क्या है नदीव में आप अश्नान करते हैं और अनावशक रूप से अगर आप वहाँ गल पूजा और आराधना होती है बहुत खास पॉइंट है ये ठीक है आप देखेंगे तो इसका एक और प्रतिखा जो पंखा पंखा हां का जाता था आज नहीं आज से बहुत पहले गावों में आप जाते थे तो आप विशिष्ट हैं तो आपको पंखा जाला जाता था राज संतिवे देगा गतीव देगा इस नचत्र की विशिष्टता युँ है कि यद्ध की भोषणा का विजय का नचत्र है या अगर आप कोई से इसको ललकारना चाहते हैं आओ दो-दो हाथ हो जाए तो उसका नच्चत्र है ललकार दीजिए क्यों? क्योंकि गुरु के मूल त्रिकोन रासी में है और गुरु कोई भी काम करता है तो प्लान के साथ खेर करता है तो आप जीवन में किसी को ललकारेंगे ना तो पहले प्लान बनाएंगे हाँ बेटा हम प्लान कर लिया है आओ अब दो-दो हाथ हो जाता है तो यहाँ युद्ध की भोशना का विजय का नच्चत्र है अप राजी तो नच्चत्र है क्योंकि गुरू का मूल सुरूप है ना यापे निडर है, आक्रामक है समाज आरोहक है समाज आरोहक है पॉइंट याद रखेगा अजे हैं, सतंत्र है, आंकारी है, सक्तिसाली है और जल और समुद्र से लाव लेने वाले हैं ठीक? प्रात्मिक जो सिच्चा होती है थोड़ी सी तितर वितर होती है प्रात्मिक सिच्चा में परिशानी होती है जल उद्योग, जल यात्रा, विदेश सियात्रा पानी का काम करना, समुद्र के किनारे काम करना इस सारी चिज़ें आपकों लावकारी है पूर्वा साड़ा नशत्र विवा में बाधक नशत्र माना गया है दुखत वैवाहिक जीवन प्रारंबिक वर्सों में थुड़ी सफलता मिलते हैं लेकिन बाद में वैवाहिक जीवन दुखत होता है पूर्वा साड़ा नशत्र को जो देता अपा है तो जल प्रकित हो जाएगी अगनी तट्व में चल लाए है अगनी तट्वी रासी है लेकिन नच्छत जल तट्व को लेके चलता है अब जातक के अंदर आग और पानी दोनों है तो कहाँ पे संयम मरतना है और कहाँ पे क्रोध दिखाना है दोनों और जो अपने प्रोध को जीत लिया उस संसार में अजे है, अबजित है, कोई उसको हरा ही नहीं सकता, इसलिए जातक अजे है अजे क्यूं है? अजे वोने के पीछे जो कारण है इसलिए जातक अजे है कि उसके साथ ऐसी चीजें चल लही है सुतंत्र हैं आंकारी हैं थोड़े से प्रभावी होंगे निश्चत्रोप से थोड़ा क्रोधी होंगे जल्शमंदी कामों में लाभ होगा 8 वर्ष, 16 वर्ष, 21 वर्ष, 22 वर्ष, 26 वर्ष, 28 वर्ष, 30 वर्ष, 50 वर्ष, अत्यन्तों सुभ होते हैं सास्रकार कहते हैं कि सुगठित आकर्शक सुंदर सरीर वाले हैं अब गुरु अगर अच्छे हुए तो बहुत अच्छे रहेंगे गुरु की उपस्ति की उपर यह चीजें देखे जाएंगे लिकि नच्छेत्र सुंदर सरीर, सुंदर आवरण देने की बात करता है कि सुंदर सरीर आपको मिलेगा लंबे कान होंगे कान लंबे होंगे मतलब भुगात्मक सकती ज़्यादा होगी सास्रकार कहते हैं कि सुंदर दंत लंबे कान चम्कीली आँखें, बदामसी आँखें, लंबी भुजा 32 years तक कटनाईया या उसाद आती हैं जीवन में 32 years के बाद आपका भाग्योदे होता है 32 वर्स के बाद भाग्योदे होता है 50 वर्स में आपके उन्नती जो है चरम पे होती है जैसे 50, 49 से 50 पहुचेंगे, उन्नतीयों के आप चरम पे होगे बीवाह थोड़ा बिलंब से करते हैं, बीवाह बिलंब से होता है दामपत जीवन अधिकान सत्या, इनका सुख़द ही दिखाई पड़ता है चिकित्सा या ललित कला में बिसेश सफलता आपको प्राप्त होती है ब्यवसाइद विकास, अगर आप ब्यवसाइद में हैं तो नौकोनों पे निर्वर रहते हैं आप खुसता काम नहीं करते हैं, थोड़े आराम पसंद हो जाते हैं माता-पिता के पेच्छा जो आपके मित्र हैं, भाई-वहन हैं वो आपको ज़्यादा सपोर्ट करते हैं माता-पिता के पेच्छा, भाई-वहन या मित्र आपको ज़्यादा सपोर्ट करेंगे पतनी ज़्यादा तर सुखदात्री, समान, विचारधारा वाली होती है केते हैं कि सुंदर आकृती है गौर वरनां तो आप अस्थान के अनुस्वारे ली जब स्याम वरनां बहुत होता है भगवान विश्णों के लिए शहां वरन कहा गया है वंजनी स्याम वरन से लोग मुद्ध हो हैं लज्जवान है सद्गुणि हैं सोभा युक्त हैं आपकी आखें बिलकुल वदाम जैसे हैं कटीली आखें सुन्दरता में यहां आखें आपके चार चांद लगा देती हैं उसाहित हैं चेतन मनों मस्तिस को लेकर चलने वाले हैं हर बात में तरक युक्त हैं मतलब कोई भ लुब आपने वाबाप्स को नहीं लेंगे उता हूता है। अच्छत रही दे रहा है तो क्या करेंगे रिस्तेदारों में वरिष्ट होते हुए भी माता पिता भाई से जो संबंध होते हैं थोड़े से मलीन हो जाते हैं उच्च सिच्चित हैं को सालाय चिकित्सा विज्ञान धर्मसंस था ललित कला में आप कारेरत हो सकती हैं चंद्रमा बुझ से यूथ हो तो लेकन विवसाय में आपको बहुत ज़्यादा सपलता मिलेगी पुरुष जातक की भात या आपको भी 32 येर तक संघर्स करना पड़ता है कोचित रुष्टा कोचित तुष्टा ठीक है ना इस चीजे मिलती हैं सास्रकार कहते हैं कि पानी बहुत पीते हैं अगर सूरे नारायन यहां पे आके बैठ जाएं तो पानी पर 6 लीटर 8 लीटर पी जाते हैं लोग और और सास्रकार क्या कहते हैं करम बहुसाय पे आते हैं तो और सासकारों को हम देख लेते हैं पाराशर महाराज कहते हैं रिशी पाराशर कहते हैं पहले हम नारद महाराज को देख लेते हैं सामानता नदिश शमुद्र के अस्थानों पर अच्छा धन कमाते हैं आप लोग से तु बनाने से लाव होगा अधिक जल यात्रा करते हैं सीमा जली वस्तुरेट संख जली वस्तुमस पालन आज से आपकी जीवका बहुत अच्छी चलती है ऐसा नारद मुनी कहते हैं पारासर महराज कहते हैं कि दिचंदर इस नशत्र में होतो जातक घमंडी होता है, अजे होता है, सुतंतर होता है तीब्र प्रवावी होता है मतलब फटफट काम करने वाला होता है दूसरों पर अधिकार जमाने वाला होता है निडर आप हैं, महत्वा कांची हैं कोई डाउट नहीं है, अधिक अच्छे की चाह होती है, मतलब और अच्छा कर ले जाएं, गहन हैं, भावुक हैं, हप दार्शनिक हैं, कभी-कभी बिरोधी हैं और कटुभासी हो जाते हैं, वारामीर महाराजी कहते हैं कि चंद्रमा का प्रवा हो तो घमंड पच्पत्नी के मदूर सम्मंदों में थोड़ी से परिशान आजाती हैं, इस नचत्र में वारामीर के उन सारे सूर्य महाराज बैठे हो, तो जातक पुष्ट देह वाला होगा, पराक्रमी होगा, सत्र होगा, संघारक होगा, सेना नायक होगा, ठीक है न, भाई दिको सूर्य राजा है, टेज है, अगर उसको ऐसी नचत्र मिल जाए, अब जी तने चत्र में, तो फिर उसको कौन दबा सकता है, बिद्ध्वनसक हो जाता है, कभी कोई सासकार कहते हैं, बिद्ध्वनसक हो जाते हैं और यहीं पर मंगल और सूर का प्रवा हो जाता है, जाता है, बिद्ध्वनसक हो भी जाता है, ठीक है न, और चीजों को देख अगर आप सुन्दर हैं तो चीज़ें आपको खींचेंगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, थोड़े से मात की कर्म बेशाय की बारता कर लें, फिर और ग्रहों की बात करेंगे, देखिए हम पूरा साड़ा में चार चरण चलेंगे, पहले में सिंग नवांस, दूसरे में कन्य नवांस, तुला नवांस, ब्रिस्चिक नवांस में लेगा, तो सिंग नवांस में आप सेना का काम कर सकते हैं, पुलिस का काम कर सकते हैं, ठीक है न, सासन का का काम कर सकते हैं, कन्या नवांस में पूरा लेंदेन का, ब्यापार का का काम कर सकते हैं, अच्छे लेक अप हो सक तुला नवांस में फिल्म से रिलेटेड या फिल्म जिगत में आप काम करने वाले सुन्दर चीजों का काम करने वाले हो सकते हैं। तो इसने चत्र में जनुवाय तो आप खजांची हो सकते हैं, लेखाकार हो सकते हैं। नर्शिंगा होम चला सकते हैं, चला सकते हैं, चिकित्सा कर सकते हैं। सामाजिक कारिकर सकता होता है, पी डवलुडी में बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। ठीक है ना, रेल बिभाग, सामाजिक कारिकरता, फल, फूल, विक्रेता, जल इस्टोर, प्रोविजनल इस्टोर, वावियान, सडक, निर्माड, पसपालन, होटल, ब्यावसाय, अंतर राश्टी, ब्यापार, स्वास्त, केंदर, रेश्यम, सूत, सक्कर, बाग, नरसरी, रे बजब के होंगी, आपके अंदर जो बोलने की छमता है, वदभुत होगी, अंतर राश्टी इस तर पर आपको पहचान देगी, ठीक है ना, अभी जो हम इस पर बात करेंगे ना, कौन-कौन महान लोग काईदा हुए, तो आपको देखना, अंतर राश्टी ख्याती देता है इस पर अब जो जो ग्रह बैठेगा, देखिए सिर्फ चंद्रमा को मत देखेगा, आप साथ साथ देखते चली और कौन-कौन ग्रह बैठे हैं, उन ग्रहों की अनुसार देखेगा, सिर्फ चंद्रमा बैठे हैं तो मोटा-मोटा फल मिलेगा, लेकिन और ग्रह बैठे हैं और भी फल मिलेगा तो आपके मानली जी लगने से यह पर आके बैठे हैं तो ऐसे सारे चीज़ा आपके बहुत अच्छे वक्ता हो सकते हैं आपके तृती भाव का स्वामी आके यहां पर बैठा है आपका भाई बहुत अच्छा वक्ता हो सकता है आपके पंचमबाव के स्वामी बैटे हैं आपके संतान बहुत अच्छा वक्ता होगी आपके पिता के स्वामी बैटे हैं आपके पिता जी बहुत अच्छी वक्ता होगी जीवन साथी का स्वामी बैटा जीवन साथी बहुत अच्छी वक्ता होगी तो जो भी ग्राह इस नच्चत्र में आकर बैटेगा इस नच्चत्र की खूबियों को ले लेगा पॉइंट ये है ठीक है न इसको ध्यान में रखेगा हाँ तो देखिए इसमें रूडॉल्फ हिटलर कजन में जो है चंद्रमा इसी नच्चत्र में था इसलिए वो अपराजित था क्या अपराजित था अगनित तो है न और ओसुर रजनीस भी इसी में पैदा हुए थे उनका असवारी सूर इस नच्चत्र में था इसलिए उनके प्रवचन की काड़ किसी के पास नहीं थे जो बोलते थे ना लोग मंत्र मुख दो के सुनते थे जिस धर्म की उतार छेंड देते थे तार उतार देते थे उसको कोई बचा नहीं पाता था तो सूर इनारायन इस नच्चत्र में होते हैं तो ऐसा फल मिलता है साथ में अगर चंद्रमा महराज इस नच्चत्र में हैं चार चरणों में तो चार चरणों का क्या फल मिलता है वो मैं आपको बता देता हूँ प्रतम चरण में हैं तो सासकार कहते हैं क्योंकि धनु नवा पहले चरण में आपको सिंग अनवांस मिलेगा तो जा तक क्रोधी हो जाएगा तेज हो जाएगा प्रभावी हो जाएगा भ्रष्ट आचरण कर सकता है दूसरों पर अधिकार करने की इच्छा बहुत रहती है अंकारी हो सकते हैं जली वस्तु के प्रेमी होगे जल के पास रह प्रषणनों होने वाले परिवार में अमूल होगे गरीबों के मददगार होंगे तीसरे चरण में तो तुला का शुक्र नवांस मिलेगा तो तुला का शुक्र नवांस मिलने से सीग्र प्रशन होने वाले सीग्र लाव देने वाले और सीग्र नाराज होने वाले और नाराज हो जाएंगे तो नुकसान करने वाले हो जाएंगे अपने तरीके से जीवन को मस्ती में जीने वाले आनंद जीवन बितित करने वाले गहन भावक दार्शनेक होते हैं चालिस वर्स के पस्चात अप्रत्यासित लाव या हानी होती है धन भेवी करेंगे तो प्रत्यासित करेंगे लाव भी होगा तो प्रत्यासित होगा चतुर्थ चरण त्रती चरण क्या है कि अब धनुरासी हो गई तो सुक्राप के कुंडली में जो है ना कारक नहीं होते सुक्राप के कुंडली में क्या हो जाएंगे ये खश्टेश हो जाएंगे इसलिए इस तरह के चीज़ें मिलते हैं समस्ते चलिए चतुर चड़ में जाता कहें तो स्वाविमानी सुतंत्ता के सा चतुर टेज होगा अपनों का भला करने वाला दूसरों का हित करने वाला छोड़ेगा नहीं कभी कभी बिरोधि दूसरों के इस्त्री को भी चाहने वाला घमंडी व्यक्ति हो सकता है अब पूर्वा शाड़ा में अगर मंगल महराज हुए तो क्या होगा अगर प्रतम चरण में है तो जातक लोभी होगा यूतियों का संग पाने का इच्चुक होगा पराइस्त्रों में यहुना चार में लिफ्ट हो जाएगा इनी कारणों से सरीय में से तिलता आ जाएगी और कोई रोग आ जाता है कोई कोई जातक कभी कभी सराभी हो जाता है दो तीचरण में है तो आचरण प्रस्ट होगा इस्तरीय मेरत होगा वेस्चा कि यहां जाने वाला हो जाएगा गिद्ध द्रिष्टी वाला हो जाएगा सास्टकार कहते है कुसंगत वाला चिंता ग्रस्त ह जाता है आपने सिर्फ एक चीज नहीं और चीज़ों को देखना पड़ेगा चत्रत्वाव पीडित होना चाहिए गुरु पीडित होना चाहिए तब इस तरह के चीज़ें आएगे एक मंगल के बैठने से नहीं आएगा आएगा लेकिन कम मात्रा में आएगा तृतिय चरण मे है तो जातक स्वाविमानी होगा जिसके प्रसन उसके हितक करने वाला होगा जिसके उपर प्रसन उसको निच्छावर कर देगा जिस पर प्रसन उसको लुटिया डूबो देगा आसानी से नस्य के आदि हो सकते हैं तृतिय चरण में पैदा हुए क्यों कि सुक्र का तुला दबान से मिलेगा, सीमा सुलक से तुकाराद से आप लाब उठाने वाले हैं, आप बाउंडरी लगा देंगो, गुंडा टैक्स ले सकते हैं, चतुर चरण में जन में लिया है, तो स्वाव़िमान ही होंगे, स्वाविमान अहंकार की सीमा तक चले जाएगी, कभी कोई बहंकार जो है न इहीं हो अगर आप जाते हैं तो कमांडर या उच्छ कमांडर तक बन सकते हैं सास आने में निपड़ होते हैं समुद्रपार्प सिधन कमाने वाले होते हैं बुद्ध माराज अगर यहीं पर बैटे हो तो जातक दुराचारी हो सकता है पर इस्त्रियों के साथ रंग्रेलिया मनाने वाला घमंडी हो सकता है सरावी हो सकता है आक्रामा रहेगा प्रशिद्यों को प्राप्त करने वाला होगा इन के इन प्रकारेंट से अपना काम बना लेने वाला होगा इस तरही सुक हीन हो जाएगा सिच्छा क्रमवद्द नहीं हो पाती सनी की यूती हो जाए तो ब्यापारी सुक्र और सुक्र की यूती हो जाए तो बहुत अच्छे ब्यापारी होते हैं विदेश तक से ब्यापार करेंगे और बहुत पैसा ही कठा करते हैं सनी और सुक्र और बुद हैं यहां पर बहुत अच्छी यूती बनाते हैं पैसा आपको मिलता है, बिदेश में ही जाकि बस भी जाते हैं, बिदेश से लोट के आते भी नहीं, दोतीच रण में आएं तो सुतन तपरी हो जाएंगे, अभी स्वाई मानी हो जाएंगे, समुद्री यातरा करने वाले हो जाएंगे, बेदबा और इस्त्रियों में हित करने वाले बिसनी आप हो सकते हैं, यहाँ पे दिकी बिसन बहुत आता है, मतलब यह नश्चत्र सुक्र कहा एक खींचता है, आप सरकारी नवकरी में हो सकते हैं, प्रकासक हो सकते हैं, मंत्री के सहायक हो सकते हैं, बेवसाही हो सकते हैं, कानून विश्यशक गया लेखा का नियं सार होती है चतुर च्रण में अगर आपका बुद्ध आ है इस नशत्र में तो जातक कुटिल होगा जिससे नाराज होगा उसका बंटा धार कर देगा मनवानी करने वाला दंड पाने वाला 42 से 52 से की उम्र में गंभीर बाधाओं गंभीर बीमारियों का सामना करने वाला होगा वीडियो लंबा हो रहा है न चलिए थुड़ा सा और फटा फटा प्ट आगे ले जाते हैं तो अगर गुरू इसी में नशत्र में है तो पर्थम चरण में है तो जातक दुष्ट बादलों वाला सुभाव वाला अर्थात कहीं वरिष्टी कहीं या नावरिष्ट जिसको प समुद्र तरवासियों से लाव लेने वाला होगा तृती चरण में है तो जातक सुन्दर होगा और सुन्दर होने के साथ साथ अपने तरीके से काम करने वाला होगा सुतंत राचन करने वाला होगा सामर्थ साली होगा थोड़े से गुप्त रोग हो सकता है मुत्रा से सम्मन हो सकते हैं समुद्र के किनारे इस तरह के जो क्रियाएं होती हैं उसमें आप काम कर सकते हैं तो गुरू का भी आज चुतु चुन बहुत अच्छा फ़ल नहीं दिखाई दे रहा है सुक्र महराज बैठे हैं सुक्र आपके खष्टेस हैं और आपके लाभेस हैं ब्याकुल पराधिन नौकर दुस चरित्र दूसरों के स्त्री को चाहने वाला विवासी ग्रोता है मदरा के सोकीन हो जाते हंकारी हो जाते हैं दतीचरण में है तो अईमानी है अनंदित है मिलन सारे सुंदर पतनी वाला है आज युका करने वाला है ठीक है ततीचरण में स्वाइमान से बरा हुआ समुद्री मार्ग से निर्यातक कुसल अच्छा है अधिक स्वेज से परिशान रहता है पसीना बहुत होता है अकेला दतीचरण में सबको संतुष्ट करने वाला संतृत करने वाला सरणागत का उपकार करने वाला त्रतीचरण में स्वाइमान से बरा हुआ पत्नी मन तन प्री वं मित्रवान होते हैं सुच्छनता प्री होते हैं जल के माध्यम से लाप कमाने वाला चतुर चरण में हैं गमंडी होंगे असलील भासी होंगे दुराचारी होंगे दूसरों के जीवन साती को चाहने वाले हो सराप के लग जाएगी तो छूटे नहीं छूटेगी रात दिन नसे में धूत रहेंगे और धूत रहेंगे घर को नश्ट कर देंगे राहू राहू पूरवा साड़ा नश्ट्र में हो तो ये सुक्र का नैसरगिक सक्त्रू है क्या है इस नचत्र में राहु सुफल दायक तभी हो सकता है जब राहु के उपर सुफ ग्रहों का प्रभाव हो, नहीं तो राहु अनेक कष्टों को देने वाला होगा, इस पॉइंट को आप करेंट कर लीजिएगा, तो प्रतम चरण में है तो अनेक कष्ट होंगे, यहां पे राहु वहीं अगर केतु महराज यहां पर प्रतम चरण में है तो प्यास बहुत लगती है, पेसाब बहुत आता है और सराब के लद कला की कारण बनते हैं, दो तीरे चरण में है तो सत्रों से पराजय, इस्त्री से बदनामी, पीड़ा, पारिवारी कला, बेवसाई खानी हो सकती ह तीसरे चरण में जलीवस्य अलपलाव, सारीरिक मद्दम शुक हानी, चतुर चरण में है तो अत्यनत असुप फल मिलते हैं, चर्म रोग सराबाद का आदीर, जीवन अस्तव्यत, सारीरिक आगहात लगता है, ठीक है न, ये चार चरणों में सभी ग्राज बैठते हैं, तो म मोटा मोटा मैंने आपको सभी ग्रहों का बता दिया, इतना विस्त्रित वीडियो आपको अन्यत्र सायद ना मिले, ठीक है न, तो चैनल को सब्क्राइब नहीं का, चैनल को सब्क्राइब करिए, लास्ट में हम आपको इक पॉइंट बताते हैं, कि देखिए, यह नचत्र, अब जित नचत्र है, अपराज यह नचत्र है, इसे जितना मुश्किल है, अगर यह सही से अपने सक्तियों का उप्योग किये तो, वरना भिसम पितामा को हराने के लिए कि एक युक्ति कापी है, सिकंडी को खड़ा कर दो, भिसम पितामा हर जाएंगे, अगर आपने सक्ति नहीं का विजित है तो हारोगे नहीं, अगर सक्तियों का दुरुप्योग करोगे, गलत जगा उप्योग करोगे, तो फिर अस्वस्थामा नरो मरो या कुंजरो, रत का पया जाके थंस जाएगा जी, ब्रह्म विद्या भूल जाओगे, दैवी जो अस्त्र हैं, उनका आपने जन्म लिया पूर्वा शाढ़ा न चत्र में, ठीक है, तो पूरु जन्म के सुन्दर कर्मों की वज़ा से आपको पूर्वा शाढ़ा न चत्र मिला है, आप पूर्वा शाढ़ा में क्यों हुए, आपने पिसल जन्म में बहुत सुन्दर काम किया थे, आप कहीं पे स आप सासल सता का काम कर रहेते हैं और सब को आपने प्रसंदता दिये हैं जिसका भी भला हो सकता है सब को आपने भला किया है किसी का बुरा नहीं किया है। अब आप महाराज हैं पूरवा शाढ़ा नचित्र में आपको जीवन में सफलता प्राप्त करनी है जीवन में भाग्योदे प्राप्त करनी है आप अस्वनी नचित्र का उप्योग करें जीवन में सफलता मिलेगी अस्वनी के देवताओं का आप पुजन करें, भाग्योदे आपका हो जाएगा. भरनी नचत्र का आपको करमा करना आपकी करमभयोसाई के लिए अच्छा होगा. देखो, यही तो नचत्र की खासित है. आप एक नचत्र को पकड़ेंगे, नचत्र की इस करमभयोसाई को ठीक है ना आप चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा उचाही मिले तो बेतस के बैद के पोधे लगाएं आप जैसे जैसे फलेगा वो फूलेगा बेतस से पूलता नहीं ठीक है ना तो जैसे जैसे बढ़ेगा उसे वैसे आपको सफलता मिलना सुरू हो जाएगे संतान के जिश्कोन से बात करें संतान आपकी तेजस्वी है संतान तेजस्वी है और द्रड़िश्चा सक्ती वाली है थोड़ी सी वो आपकी बातों कांसूनी करेगी तेज है कोई डाउट नहीं है संतान आपकी तेज है हाँ संतान के लगन पे सुक्र का प्रभावा जाएगा संतान आपके कुछ अउगुणों को भोगात्मक अउगुणों को लेके पैदा हो जाएगी जीवनसाथी के बात करें जीवनसाथी निश्ची तुरुप से आपका टैलेंटेड है सुंदर है सही तरीके से आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने वाला है कोई डाउट नहीं पि पिता जी थोड़े से जो उनके बुद्धि हो ब्यापारिक बुद्धि को लेकर चलने वाले हैं तो यह आपका धन कैसे कमाओगे तो कुंडली में अगर सनी अच्छे हैं तो धन की स्थती कभी खराब नहीं होगी कुंडली में सनी सेकंड हाउस में थर्ड हाउस में फोर्थ ह हो जाएगा चलिए खुश रहिए स्थोस्त रहिए मुस्कुराते रहिए राधे राधे करते रहिए वीडियो पसंद आए तो सेर जरूर करिएगा